दोस्तों, हमारी पूरी बॉडी को ब्रेन कंट्रोल करता है और ब्रेन के कई अलग अलग पार्ट्स हैं जो बॉडी के अलग अलग पार्ट्स को कंट्रोल करते हैं। ऐसा ही एक ब्रेन का पार्ट है अमिगडाला। ये ब्रेन का वो पार्ट है जो विचार, व्यवहार और डर को कंट्रोल करता है। अगर इंसान के दिमाग से अमिगडाला वाला हिस्सा निकाल दिया जाए तो इंसान का किसी भी चीज़ से हमेशा के लिए डर खत्म हो जाएगा। इंसान को डर ब्रेन के इसी पार्ट के वजह से लगता है। अगर अमिगडाला डैमेज हो जाए या इसे निकाल दिया जाए तो फिर इंसान के सामने भूत खड़ा हो जाए, प्रेत या फिर कोई खतरनाक जानवर क्यों ना हो, इंसान को डर लगेगा ही नहीं। गाइस, आपको ये इंटरेस्टिंग fact कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, एटीएम के बारे में बहुत से लोग सोचते हैं कि आखिर एटीएम में एक बार में कितना पैसा रखाता होगा, यानी टोटल कैश कितना होगा एक एटीएम के अंदर। सो गाइस, आपको ये बताने से पहले आपको बता दें कि शहर पे डिपेंड करता है कि एक एटीएम के अंदर कितना कैश होगा। जैसे कि एक शहर को ले लें तो शहर में ज़्यादा पॉपुलेशन होगा तो वहाँ पर कैश ज़्यादा होगा, और गाँव की बात करें तो गाँव में पॉपुलेशन कम होगा तो ऑफकोर्स वहाँ पर कैश भी कम होगा। लेकिन बात करें टोटल कैश की तो एक एटीएम के अंदर मैक्सिमम 88 लाख यानी 88 लाख रुपए तक रखा जा सकता है। तो गाइस, क्या आपने कभी सोचा है कि मरे हुए आदमी का फिंगरप्रिंट यूज करे फ़ोन में तो क्या काम करेगा या नहीं? तो देखिए, इसके लिए आपको मोबाइल का सिंपल वर्किंग सिस्टम समझना होगा। हमारा स्मार्टफोन काम करता है हमारे हाथ में मौजूद इलेक्ट्रिकल चार्ज से। हमारे शरीर में बिजली है तभी तो हम जिंदा हैं, यानी हमारे शरीर में एनर्जी है, हमारे हाथ में यानी हमारे फिंगर में चार्ज है। इसी को रीड करके हमारा स्मार्टफोन काम करता है। तो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स तभी तक होता है जब तक इंसान जिंदा होता है। तो इसका जवाब होगा नहीं, मरे हुए इंसान का फिंगरप्रिंट काम नहीं करेगा। और क्या कोई बेहोश हो जाए तो उसका फिंगरप्रिंट काम करेगा? तो इसका आंसर है यस, क्योंकि उसके अंदर इलेक्ट्रिकल चार्ज मौजूद है। गाइस, दुनिया के 7 अजूबों में से एक ताजमहल, जिसे शाहजहां ने सन 1631 से 1648 के बीच बनवाया था। लेकिन गाइस, सवाल ये उठता है कि ताजमहल बना कैसे? क्योंकि उस समय सीमेंट का भी आविष्कार नहीं हुआ था। Don't worry, मैं आपको बताता हूँ। उस समय पत्थरों को जोड़ने के लिए एक खास तरीके का पेस्ट तैयार किया जाता था, जिसमें गुड़, बतासे, बेलगिरी का पानी, उड़द दाल, दही, जूट और कंकड़ को चूने पानी के साथ मिलाकर पत्थरों को जोड़ा जाता था। इसी पेस्ट से ताजमहल का निर्माण हुआ था। यह पेस्ट सीमेंट से भी ज़्यादा मजबूत होता था और इसी तरह पुराने ज़माने में बड़े बड़े इमारतों का निर्माण किया जाता था, जिसकी बुनियाद आज तक टिकी हुई है। गाइज, आप लोग डेली लाइफ में E-mail का इस्तेमाल ज़रूर करते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है E-mail का आविष्कार किसने किया? Don't worry, मैं आपको बताता हूँ। गाइज, आप लोगों में से बहुत से लोग ये सोच रहे होंगे कि E-mail का आविष्कार किसी अमेरिकी या कोई और विदेशी ने किया होगा, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। E-mail का आविष्कार एक भारतीय ने 1978 में किया था, जिनका नाम है शिव अयादुरई। गाइज, आपको यह जानकर हैरानी होगी कि जब इन्होंने E-mail का आविष्कार किया था तब इनका उम्र मात्र 14 साल था। इनका जन्म 1963 में हुआ था, जिनका उम्र 2021 में 57 वर्ष है। तो गाइज, E-mail के इन्वेंटर शिव अयादुरई के लिए एक लाइक तो बनता है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग fact के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।